So hey everyone, welcome back to our YouTube channel. So friends, इस वीडियो में आज हम आपके लिए लेक्चर लेके आए हैं एमसीक्यू सेशन जो कि आपका स्पोर्ट्स पर है। मैं आपको बता दूं जो आपके सिलेबस में चीज़ें दी गई हैं वो आपके 11 टोटल टॉपिक है जो कि आपको General Knowledge के पढ़ने हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं आपको चीज़ें काफ़ी डिटेल में पढ़नी पड़ेंगी क्योंकि मैंने क्लास फोर्थ का जो पेपर देखा है, आपने भी देखे हैं कि किस तरह से वहाँ पे चीज़ें पूछी गई हैं कि मिका की प्रोड्यूसिंग लार्जेस्ट स्टेट कौन सी है, तो ये विल्ड लाइफ सेंचुरीज़ के बारे में, पार्क के बारे में, आपको रिवर्स के बारे में पढ़ना पड़ेगा, आपको डैम्स के बारे में पढ़ना पड़ेगा। देखिए जो स्टॉक असिस्टेंट का है, वाइल्ड लाइफ गार्ड का जो ये भी एग्ज़ाम है ना, इनका जो लेवल रहेगा क्लास फोर से काफ़ी डिफरेंस रह सकता है। मेरा कहने का मतलब ये नहीं कि इसका लेवल हाई रहेगा। देखिए अब तक जो भी jkssb के एग्ज़ाम हो रहे हैं वो आपको मॉडरेट लेवल के देखने को मिल रहे हैं, तो ये एग्ज़ाम भी आपका डिफिकल्ट तो नहीं होगा बट मॉडरेट आपको देखने को ज़रूर मिलेगा, क्योंकि अगर ज़्यादा डिफिकल्ट हो गया तो कट ऑफ कम जाएगा। इसका ज़्यादा डिफिकल्ट इतना एग्ज़ाम मॉडरेट टू डिफिकल्ट जो एग्ज़ाम था वो jkssb क्लास फोर्थ का था। क्यों था? क्योंकि यहाँ पे चीज़ें जो थी वो काफ़ी डीप से पूछी गई थी और ये एग्ज़ाम इसलिए टफ रखा गया था क्योंकि इसमें पोस्ट ज़्यादा थी और तीन, साढ़े तीन लाख बच्चा इसमें अपेयर हुआ था, तो इसलिए एग्ज़ाम को थोड़ा लेवल इसलिए किया गया कि कट ऑफ एक ठीक पॉइंट पे आके रुके जिसमें वो बच्चों को सिलेक्शन दे सकें, ठीक है। अगर इजी एग्ज़ाम हो जाता तो सेवेंटी एट्टी वाला ही बच्चा सिलेक्शन ले पाता, बाकी ये फिफ्टी फिफ्टी फाइव कट ऑफ वगैरह नहीं रहता। जितना हमने सोचा था कि एग्ज़ाम ईजी लेवल का होगा बट उतना नहीं रहा। तो ये stock assistant wild life guard के एग्ज़ाम जो होने वाले हैं वे आपके मॉडरेट लेवल के रहने वाले हैं। क्लास फोर्थ से इनका लेवल थोड़ा डिफरेंट होगा बट लेवल आपका वही रहेगा, चीज़ें आपको वही पढ़नी है जो आपके सिलेबस में है, ठीक है। बाकी आपने ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। और आज के इस लेक्चर में हम एमसीक्यू सेशन करने वाले हैं स्पोर्ट्स के रिलेटेड कुछ mcqs और थोड़ा डिटेल में करेंगे चीज़ों को, थोड़ी डिप तक जाएंगे और अच्छे से उनको पढ़ेंगे। अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लो, क्योंकि इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। डिफरेंट डिफरेंट सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म ज्वाइन करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक, इनके लिंक आपको सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और जेके की जो हमारी मेन प्ले लिस्ट है जिसमें हमारे और भी जो टॉपिक इंक्लूड हुए हैं उनको भी आप देख सकते हो, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये लेक्चर स्पोर्ट्स के रिलेटेड। तो आज आपको एच सी एफ और एल सी एम वाला लेक्चर नहीं मिल पाया, वो आपको मैं कल प्रोवाइड कर दूंगा। और बाकी जो आपका जीके के जो mcqs होंगे वो इसी तरह से आप टॉपिक वाइज चलते रहेंगे और साइंस के भी हम आपको जल्द ही लेक्चर प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फिर चलते हैं एम, अपने mcqs की तरफ। सबसे पहला जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है वो है कि which among the following cup trophy is awarded for women in the sport of badminton. इनमें से कौन सा ऐसा जो कप है या फिर वो ट्रॉफी है, इनमें से एक दिया गया है जो ट्रॉफी भी हो सकती है, कप भी हो सकता है, जो कि रिलेटेड करता है आपका बैडमिंटन में जो कि वुमेन को दिया जाता है, कौन सा है उसका नाम बताइए ज़रा। वेब इलिस कप है, विजडन ट्रॉफी है, अबर कप है या फिर डर्बी कप है। देखिए जिसको आंसर पता है वो लाइव चैट में बता सकता है, तो बताइए ज़रा अगर किसी को इसका आंसर मालूम हो तो। तो देखिए ये जो इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका अबर कप है। अबर कप जो है आपका दिया जाता है वुमेन को, किस स्पोर्ट के रिलेटेड, बैडमिंटन के। ये कप है, ट्रॉफी नहीं है, ठीक है। अब इसके रिलेटेड आपको और भी चीज़ें जानकारी होनी चाहिए। जो आपका ये आपका वेब इलिस कप जो है आपका, ये रिलेट करता है आपका रग्बी से। रग्बी नोट कर लें अगर आप नोट्स बना रहे हो, रग्बी से रिलेट करता है वेब इलिस से। रग्बी से आपके और भी करते हैं जिसका नाम है डर्बी कप, ये भी आपका इससे रिलेट करता है, ओके। और उसके बाद है आपका Quilter cup, Quilter I L T E R, Quilter cup, ये भी आपका रग्बी से रिलेटेड करता है, Q U I L T R cup, ये भी, ठीक है। और उसके बाद एक कप आपका ट्रॉफी और है आपकी जिसका नाम है गॉर्डन, गॉर्डन हंटर, इसको नोट कर लीजिए अगर आप नोट्स बना रहे हो, Hunter memorial trophy, memorial trophy, okay, ये नोट कर लीजिए। ये सारे आपके किसके साथ रिलेट करते हैं, रग्बी के साथ रिलेट करते हैं, ठीक है, याद रखना। रग्बी के साथ आपका डर्बी कप भी रिलेट करता है, वेब एलिस कप भी करता है। अब विजडन ट्रॉफी जो किससे रिलेट करता है, जो विजडन ट्रॉफी आपका है वो आपका क्रिकेट के साथ रिलेट करता है। अब क्रिकेट की टर्म भी यहाँ पे डिस्कशन की जाएंगी। विजडन ट्रॉफी आपका किसके साथ रिलेट करता है, क्रिकेट के साथ। क्रिकेट ये चीज़ें पूछी जाती हैं क्योंकि क्लास फोर्थ में भी ऐसी चीज़ें पूछी गई थी। और क्रिकेट में आपका एक एशेस कप भी होता है। इस तरह से टफ क्वेश्चन आपको JKSSB पूछ सकती है। A S H E S Ashes cup, C K Naidu trophy भी होती है, C K Naidu trophy, trophy ये भी आपकी क्रिकेट में ही दी जाती है। दियोदार ट्रॉफी, दियोदार, सारी नोट कर लो, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दियोदार ट्रॉफी जो आपकी रिलेट करती है क्रिकेट से रिलेट करती है। उसके बाद दुलीप ट्रॉफी, दुलीप जो ट्रॉफी है ये भी आपकी क्रिकेट के साथ ही डील करती है, ओके। उसके बाद विजडन जो मैंने बता दिया, और उसके बाद विजय हज़ारे ट्रॉफी, विजय हज़ारे ट्रॉफी ये भी आपकी क्रिकेट के साथ डील करती है। इन सभी को नोट कर लो एक नोटबुक पे, या तो पहले वीडियो देख लो उसके बाद इनको नोट कर लेना वीडियो को फिर से देखने के बाद, ठीक है। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए। हाँ, जो मैंने बताया बैडमिंटन, अभी बैडमिंटन का हम पूरा डिस्कशन कर लेते हैं। अल्बर कप जो बैडमिंटन में दिया जाता है, इसमें और भी कप दिए जाते हैं जिसका नाम है अग्रवाल कप, अग्रवाल कप, ठीक है। एक एक ऑप्शन को अच्छे से डिस्कशन करेंगे। चड्डा कप, चड्डा कप, उसके बाद हरीला कप, हरी लीला कप, ठीक है। उसके बाद थॉमस कप, थॉमस कप, ये जो थॉमस कप है ये मैन को दिया जाता है, ठीक है, मैन को। और अर्बर कप जो है आपका वुमेन को दिया जाता है, किसमें? बैडमिंटन में, याद रखना, इंपॉर्टेंट है। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन जो बोलता है कि वाकर कप जो आपका एसोसिएट करता है किस स्पोर्ट के साथ? क्या वो क्रिकेट के साथ, फुटबॉल के साथ, फैंसी के साथ या फिर गोल्फ के साथ? जल्दी से इसका आंसर बताइए, जिस बच्चे को पता है इसका आंसर वो जल्दी से इसका आंसर बताएगा। वाकर जो कप होता है वो आपका किस स्पोर्ट के साथ डील करता है? क्रिकेट के साथ, फुटबॉल के साथ, फेंसिंग के साथ या गोल्फ के साथ? तो वो आपका करता है गोल्फ के साथ। ओके, वाकर कप। और उसके बाद अगर बात करूं तो फुटबॉल में अगर देखा जाए तो कोलंबो कप होता है हमारा, कोलंबो कप, ठीक है। अगर एग्जामिनर पूछ ले, ठीक है, इन चीज़ों के बारे में आपने याद रखना है। और गोल्फ में एक आपका राइडर कप भी होता है, राइडर कप। क्रिकेट के बारे में मैंने आपको बता दिया, <clears throat> सॉरी। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये कहता है Elson Elson Eisenhower cup is associated with which among the following sport? किसके साथ ये डील करता है आपका एल्सन होर जो आपका कप है, किस स्पोर्ट के साथ डील करता है? टेनिस के साथ, चेस के साथ, फुटबॉल के साथ या फिर गोल्फ के साथ? बताइए ज़रा इसका आंसर। तो ये करता है आपका गोल्फ के साथ, ठीक है, जो आपका एल्सन होर कप है आपका। आप टेनिस के साथ जो रिलेट करते हैं आपको, मैं आपको बता दूं ये कौन कौन से आपके ट्रॉफी या कप रहते हैं, मैं आपको बता दूं। इसमें एक आपका आता है बेम्बल्डन, बेल्डन, ब्लैडन, सॉरी ब्लैडन करता है, यूएस ओपन करता है, और डेविस, डेविस कप होता है इसमें, और होपमैन कप होता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, इनको नोट कर लो। उसके बाद गोल्फ में आता है आपका, गोल्फ के बारे में बता दूं मैं आपको, इसमें कनाडा कप आता है, कनाडा कप, और राइडर कप मैंने बताया था पहले ही आपको, और वाकर कप, और आपका एल्सनर कप, ठीक है। ये किसमें? गोल्फ में आता है, ठीक है। राइडर कप, वाकर कप और कनाडा कप, ठीक है, ये आपके डील करते हैं किससे? इसी के साथ। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, फुटबॉल में अगर हम देखे जाएँ तो फुटबॉल में भी कुछ स्पोर्ट्स अपने कप वगैरह आ जाते हैं। आशुतोष ट्रॉफी आती है हमारी एक, आशुतोष, आशुतोष ट्रॉफी। जीके पे जितना आपकी पकड़ होगी उतनी आपकी सही है, ठीक है। स्पोर्ट्स के आपको ज़्यादा नहीं, तीन, तीन क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, बट मैं आपको बता दूं जो करंट अफेयर से पूछे जाएंगे मोस्टली वो आपके स्पोर्ट्स से हो सकते हैं। बेगम हजरत महल ट्रॉफी किस में दी जाती है? फुटबॉल में। दुरंद कप, दुरंद कप जो होता है आपका, ये भी इसमें दिया जाता है। मीर इकबाल, इकबाल हुसैन ट्रॉफी, ये भी आपकी फुटबॉल में दी जाती है। एक और होती है रोवर्स कप, रोवर्स जो कप है ये भी आपका इसी में दिया जाता है, किसमें? फुटबॉल में, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है। अगर आपके पास कोई बुक है, मैं आपको बुक का भी एक रिव्यू दूंगा। मेरे पास जो बुक पड़ी है अरिहंत की, आपने सुना होगा, मनोहर पांडे। अगर आप में से कोई बुक लेना चाहता है जीके की, मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप तरुण गोयल की बुक लीजिए, उसमें आपका थोड़ा बहुत सिलेबस अच्छे से कवर हो जाएगा। अगर आपके पास कोई और अच्छी बुक है तो भी बेस्ट है। अगर अरिहंत की है वो भी ठीक है, थोड़ी बहुत बुक अच्छी बुक है। तो लूसेंट की जो बुक है वो ठीक नहीं है क्योंकि उसमें थोड़ा डिटेल में अच्छी चीज़ें नहीं है। हाँ, mcqs वाली है तो वो अच्छी है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, who was the first Indian to win an individual medal in Olympics? कौन थे यहाँ पे फर्स्ट जो जिन्होंने मेडल जीता था ओलंपिक्स में, फर्स्ट इंडियन थे? मिल्खा सिंह थे, कर्णम मल्लेश्वरी थी, पीटी उषा थी, या भाई के डी यादव थे? जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका के डी यादव हो जाएगा। के डी यादव जो थे फर्स्ट इंडियन एथलीट थे जिन्होंने ब्रॉन्ज मेडल, अगर पूछा जाए कि कौन सा medal, bronze medal, bronze medal इन्होंने लिया था समर ओलंपिक में, समर ओलंपिक में 1952 की बात है। ओके, तो जो आपके एक पर्सन और हैं मिल्खा सिंह, इनको पता है फ्लाइंग सिख बोला जाता है, फ्लाइंग सिख, फ्लाइंग सिख इनको बोला जाता है। इन्होंने चार गोल्ड मेडल वॉन किए हैं एशियन गेम में, एशियन गेम्स में। किसने? मिल्खा सिंह ने, जिसको फ्लाइंग सिख बोला जाता है। ओके, तो उसके बाद आती है एक पर्सन, पर्सन और है हमारे कर्नाम मल्लेश्वरी, ये फीमेल है, एक वेट लिफ्टर है, ये वेट लिफ्टर है।
फर्स्ट इंडियन वुमेन थी जिन्होंने ओलंपिक में मेडल जीता था, ठीक है। और इनको राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड भी मिला है, राजीव गांधी। मैं आपके अवार्ड पे एक ले आऊँगा वीडियो, ठीक है, कि क्या क्या अवार्ड होते हैं, जो गैलेंट्री अवार्ड्स होते हैं ना, इन पे एक नोट्स पे बना के ले आऊँगा, या फिर mcqs में तो काम बनेगा नहीं इन पे, इनके लिए स्पेशल नोट्स बनाने पड़ेंगे, ठीक है। इनको राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड भी मिला था। उसके बाद आती है आपकी पीटा पीट सॉरी पीटी उषा, जिनको उड़ान परी बोला जाता है, जिसको हम बोलते हैं the golden girl, golden girls होती उड़ान परी, ओके। और इन्होंने तेरह गोल्ड मेडल जीते हैं एशियन गेम में, ठीक है, याद रखना, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और इसका आंसर के टी यादव है, ओके। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, question number fifth, stopper terminology किस स्पोर्ट के साथ डील करती है? फुटबॉल, हॉकी, रग्बी या रग्बी फुटबॉल के साथ या क्रिकेट के साथ? बताइए ज़रा इसका आंसर क्या होगा। तो ये आपकी डील करती है आपकी फुटबॉल के साथ, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कहता है कि which of the following trophy is related to badminton sport where there is no prize money for the winner. जहाँ पे सिर्फ ट्रॉफी दी जाती है और उसको कोई प्रोवाइड नहीं किया जाता, पैसे वगैरह नहीं, सिर्फ ट्रॉफी ही दी जाती है। किसी को पता है तो इसका आंसर मार्क कर सकता है वो ईजिली, आइडिया हो तो आप मार्क कर सकते हो। तो वो है आपका B W F world championship, ठीक है। इसमें स्पोर्ट है, ये ट्रॉफी ऐसी है जो कि दी जाती है पर्सन को और इसमें उसको कोई मनी नहीं दी जाती, ठीक है। <clears throat> और ये जो बी डब्ल्यू एफ है ये आपका चैम्पियनशिप बैडमिंटन गेम के साथ रिलेट करता है, ठीक है, बैडमिंटन के साथ रिलेट करता है। स्टार्ट कब हुआ था? नाइनटीन सेवेंटी सेवन में ही स्टार्ट हुआ था चैम्पियनशिप, ओके। और ये बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन इसकी फुल फॉर्म है, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, ओके। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि जो सौरभ चौधरी हैं वो किस स्पोर्ट के साथ रिलेट करते हैं? आर्चरी, शूटिंग, चेस या बैडमिंटन के साथ? तो ये आपके डील करते हैं शूटिंग के साथ, ठीक है, शूटर थे ये। और उन्होंने गोल्ड मेडल भी जीता था, गोल्ड मेडल लिस्ट हैं दो हज़ार अठारह में एशियन गेम के, ठीक है, ओके। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Ryder Cup, Ryder Cup is associated with which sport? ये मैंने अभी बताया था, इसका आंसर आप खुद करोगे, मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने ये चीज़ आपको अभी बताई थी।
मैंने सारा कुछ अभी आपको बताया, ठीक है। अब मैं आपको कुछ टर्म्स बता देता हूँ। जो हॉकी, हॉकी के साथ मैं आपको बता दूँ, एक तो आपकी नेहरू ट्रॉफी रिलेट करती है, नेहरू ट्रॉफी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपकी Sultan Azlan Shah cup, Sultan Azlan Shah cup, ये भी आपका रिलेट करता है किससे? हॉकी के साथ। ओके, सिंधिया गोल्ड कप, और भी बहुत सारे हैं, सिंधिया गोल्ड कप, ठीक है। ये चीज़ें आपको एग्जामिनर डायरेक्ट पूछ सकता है एग्जाम में, क्योंकि क्वेश्चन हमेशा डायरेक्ट बनते हैं एग्जाम में, तो पूरी डिटेल में। Ashwini Ponnappa is associated with which game, किस गेम के साथ वो रिलेट करते थे? किसको आंसर इसका पता है तो वो आंसर बता सकता है। तो वो करते थे आपके बैडमिंटन के साथ, ठीक है। ये एक बैडमिंटन के प्लेयर थे। उसके बाद हमारा लास्ट क्वेश्चन आता है आज का कि which of the following city is going to host summer Olympic 2024, 24 में कौन इनको करेगा? बीजिंग करेगा, साउथ कोरिया करेगा, सिडनी करेगा या पेरिस करेगा? किसी को पता है तो वो बता सकता है, जल्दी से बताएं इसका आंसर। और आपको पता है जो अभी मुझे बताइए, जो अभी हमारे ओलंपिक्स हुए 2020 हुए तो आपके 21 में ना, ये किस डेट से किस तक हुए और ये कौन सी कंट्री में हुए, ये आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। 2024 में जो होंगे आपके वो पेरिस में होंगे। डेट क्या है? 26 जुलाई टू 11 अगस्त तक फ्रांस में होंगे, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? और मैं आपको बता दूं कि पेरिस जो है ये एक सेकंड कंट्री बन चुकी है जहाँ पे 3 टाइम ओलंपिक होने जा रहे हैं। फर्स्ट कौन थी? लंदन थी। लंदन जो थी फर्स्ट टाइम वहाँ पे कब हुए थे? 1908 में, 1948 में और 2012 में, ठीक है। अब यहाँ पे पेरिस में आपका थर्ड टाइम है। ओके, तो रखते हैं इस वीडियो को यहीं तक, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care and God bless you to all of you. Hope so आपको ये स्पोर्ट्स का लेक्चर अच्छा लगा हो, अच्छा लगा हो लाइक और शेयर ज़रूर करें और नेक्स्ट लेक्चर भी आपको स्पोर्ट्स का हम ज़रूर प्रोवाइड करेंगे कमिंग सून। ओके, तो तब तक के लिए bye bye and take care and God bless you to all of you. अपनी एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे से करें, 2 महीने बहुत होते हैं गाइस, बड़ा कुछ कर सकता है इंसान 2 महीनों में, नहीं करने वाला कुछ भी नहीं कर सकता, करने वाले सारे कुछ कर सकते हैं।